आपने Veg Soya Kheema pav की रेसिपी तो खाई होगी, तो आज उसी से इंस्पायर होके मैं ये Veg Soya Kheema pav बना रही हूँ। ये देखिए, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप भी इसको इसी तरह बनाएं। तो देखिए मैंने ये रेसिपी कैसे बनाई। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Rutba Khan kitchen. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सोया कीमा पाव की रेसिपी, जो खाने में बिल्कुल नॉनवेज की तरह लगती है। तो हमने ले लिया है यहाँ पर एक कटोरी ले ली है सोया बड़ी न्यूट्रेला की, और इसको मैंने दो घंटे पहले भिगा कर रख दिया था। मिक्सी में हल्का सा पल्स कर लिया है, इस तरह से कीमे की तरह इसको बारीक पीस लिया है। इसी तरह पीसना है आपको, और बिल्कुल इसका टेस्ट कीमे की तरह ही आएगा, नॉन वेज की तरह। तो हम रख लेंगे अब यहाँ पर एक पैन लोहे का, इसका टेस्ट लोहे के पैन में बनाएंगे या कढ़ाई में बनाएंगे तो बहुत अच्छा आएगा। और इसमें डालेंगे लगभग हम टू टेबल स्पून बटर। आप चाहें तो सिर्फ ऑयल में भी बना सकते हैं, बट इसका टेस्ट बटर में अच्छा आता है। और टू टेबल स्पून ही हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। दोनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे, क्योंकि हम अगर सिर्फ बटर डालेंगे तो वो जल जाएगा। और वन टीस्पून डाल देंगे हम ज़ीरा, वन टीस्पून भरकर डालेंगे लहसुन कटा हुआ, one sorry one table spoon डालेंगे हम अदरक कटा हुआ बारीक लंबाई में, और दो हरी मिर्च कट की हुई, एक कटोरी हरे धनिया डाल देंगे कट किया हुआ, एक टमाटर ले लेंगे बड़े साइज़ का कट करके उसे डाल देंगे, और एक बड़े साइज़ का ही लेंगे हम प्याज बारीक कट किया हुआ। तो सभी चीज़ों को डालकर हम लगभग एक मिनट तक भूनेंगे। नमक डाल देंगे थोड़ा सा ताकि टमाटर जल्दी से गल जाए। और इसी के साथ ही डाल देंगे हम शिमला मिर्च। ये मैंने पीली शिमला मिर्च आधी कट कर कर लिए हुई है, आपके पास ये ना हो तो ग्रीन शिमला मिर्च ले लें। और वन टीस्पून डालेंगे हम, वन एंड हाफ टी स्पून डालेंगे हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा। और वन टीस्पून ही डाल दिया हमने धनिया पाउडर, और हाफ टी स्पून डाला है इसमें हल्दी पाउडर, वन वन टीस्पून डालेंगे हम चाट मसाला पाउडर, और हाफ टी स्पून डालेंगे ज़ीरा पाउडर, और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और हाफ टी स्पून डाल दिया हमने पाव भाजी मसाला, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें धनिया, और लगभग इसको हम भूनते रहेंगे स्लो टू मीडियम फ्लेम पर। एक चम्मच डालेंगे हम वन टेबल स्पून ये प्याज का पेस्ट, जिसको मैंने पीस कर और तेल में पका कर रखा हुआ है। और एक बड़ा कप भरकर डालेंगे हम इसमें टमाटर का पेस्ट, इसको भी हमने ऑयल में पीस कर ऑयल में पका कर रखा हुआ है। तो मैंने बाकी की और भी रेसिपी सब्जियों की डाली हुई है, उसमें मैंने ये पेस्ट ऐड किया है। और वन टीस्पून डाल देंगे हम हम कसूरी मेथी, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अगर आप टोमेटो और प्याज की रेसिपी देखना चाहते हैं मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर कर बताएं, मैं इसकी रेसिपी आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो हम एक कप ले लेंगे गर्म पानी, इसको थोड़ा थोड़ा हम इसमें ऐड करते जाएंगे।
और फ्लेम को हमने स्लो टू मीडियम रखा हुआ है, उसी पर सेक रहे हैं। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है, एक साथ नहीं डालना है इसमें। और अच्छे से ग्रेवी को हम पकाते जाएंगे। हम जितना मसाले को अच्छे से पकाएंगे, जितनी देर पकाएंगे, उतना ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा। तो ये देखिए मसाले को पकते हुए लगभग ट्वेंटी मिनट हो चुके हैं। तो अब इसमें डाल देंगे हम ये सोयाबीन का जो हमने कीमा बनाया था, ये डाल देंगे। थोड़ा सा डालेंगे कट किया हुआ हरे धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्च, लगभग एक हरी मिर्च कट की हुई, और थोड़ा सा ही डालेंगे हम इसमें अदरक कट किया हुआ, और मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें हम एक कप गर्म पानी और लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमें और ऐड करते जाएंगे और पकाते जाएंगे। तो लगभग हमें इसे ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट तक पकाना है अच्छे से। जो सोयाबीन का कच्चा पने वो निकल जाएगा। और लगभग एक नींबू लेंगे, नींबू का जूस वो डाल देंगे। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें बिल्कुल। और टू टेबल स्पून बटर और डाल देंगे। बटर आप जितना चाहें उतना डालें, क्योंकि इसका बटर का जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है और ये पाव भाजी से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए गैस को हमने बंद कर दिया, लगभग बीस से तीस मिनट तक पकाया है और लगभग कीमा बनकर तैयार हो गया है। अब हम एक तवा रखेंगे पाव सेकने के लिए और इस पर डालेंगे हम वन टेबल स्पून बटर और थोड़ी सी डाल देंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हरे धनिया। और अब हम इस पाव को बीच में से कट कर लिया है, इसको सेक लेंगे। दोनों साइड से अच्छे से सेकेंगे ब्राउन कलर आने तक। तो ये देखिए इसमें कितना अच्छा कलर आ गया है। और अच्छे से सेकेंगे तो इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा जब आप इसको खाएंगे। तो ये देखिए हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको ये थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। allahafiz.